And just levitate.
Hello guys, welcome back to my channel. Today I will tell you about symptoms, causes and treatment of snoring. Snoring बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। स्नोरिंग सोशल प्रॉब्लम ही नहीं बल्कि हेल्थ प्रॉब्लम भी है। जब विंड पाइप का साइज़ बहुत कम हो जाता है तब गले से जो हार्श साउंड आती है उसे ही स्नोरिंग यानी खराटे कहा जाता है। हम में से बहुत लोग जो स्नोरिंग करते हैं उन लोगों का मजाक उड़ाते हैं। स्नोरिंग एक ऐसी अजीबो-गरीब आवाज़ होती है जो सबको सोने में डिस्टर्ब करती है। कुछ लोग तो रात को सोते वक्त सीटियां भी मारते हैं और ऐसे लोगों को कहा जाए कि तुम खराटे लेते हो तो ये मानने के लिए भी तैयार नहीं होते, क्योंकि उस टाइम वो नींद में होते हैं और दूसरों की नींद को भंग कर देते हैं। जो इंसान रात को सोते वक्त स्नोरिंग यानी खराटे लेता है उसे तो कुछ पता ही नहीं होता, और जिसके कानों में उसकी आवाज़ पड़ती है वो पूरी तरह से परेशान हो जाता है। यह स्नोरिंग बहुत डेंजरस है। स्नोरिंग की आवाज़ नाक या मुंह से किसी से भी आ सकती है। स्नोरिंग का कोई टाइम नहीं होता, यह सोने के बाद किसी भी समय शुरू हो जाते हैं। ज़्यादा स्नोरिंग से सांस रुक जाती है और इससे आपकी मृत्यु भी हो सकती है। यूं तो खराटे लेना साधारण परेशानी है, लेकिन जब यह बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्याएं हो जाती हैं। कॉजेज ऑफ स्नोरिंग। स्नोरिंग क्यों होती है, इसके क्या कारण है? ठंडी चीज़ों का उपयोग करने से गले में खराश होती है और उनसे ही खराटे आते हैं। कई बार किसी भी कारण से गले में स्वेलिंग हो जाती है, उससे भी खराटे आते हैं। जब विंड पाइप का साइज कम हो जाता है तब भी खराटे आते हैं। ओबेसिटी यानी मोटापा, एक्सेसिव बॉडी फैट की वजह से हेल्थ प्रॉब्लम जैसे स्नोरिंग होती है। ट्रीटमेंट ऑफ स्नोरिंग। फर्स्ट इसका ट्रीटमेंट है sleeping on your side pulls tongue to side, यानी कि टंग को ऊपर नहीं लेके जाना, उसको स्ट्रेच करके रखना है। हाफ टेबल स्पून प्योर घी लीजिए, इसे हल्का गर्म कीजिए, इसे सुबह और रात को नोस्ट्रिल्स के अंदर लगाइए और घी अगर गाय का हो तो और भी अच्छा है। इसको हल्का सा ऊपर खींचें नोस्ट्रिल्स को ताकि अंदर चला जाए। रात को सोते वक्त गोल्डन मिल्क पीकर सोएं। गोल्डन मिल्क यानी हल्दी का दूध। वन टेबल स्पून टर्मेरिक पाउडर लीजिए और उसे गर्म दूध में मिलाइए और सोने से पहले इसे पी लीजिए। पानी में नमक डालकर गार्गल करें, इससे भी आपके स्नोरिंग की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। ये सारी प्रिकॉशन लेने से स्नोरिंग की प्रॉब्लम नेचुरली परमानेंटली ख़त्म हो जाएगी। गाइस, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.